बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम my dear students. रब्बि ज़िदनी इल्मा। You know we have started chapter number 23 part 2। बात आप लोगों से करेंगे dna की, और बहुत सी बातें आपसे पहले भी हुई हैं पार्ट 1 में, चैप्टर नंबर 2 के अंदर न्यूक्लिक एसिड वाले टॉपिक में। उन्हीं की बहुत सी बातें और उसकी कुछ एक्सटेंशंस आप लोगों से डिस्कस करेंगे आज के इस टॉपिक में। देखते हैं इस टॉपिक में क्या है, इसके लिए मूव करते हैं वाइट बोर्ड पे। So let's go there. Yes my dear students, बात कर रहे थे आप लोगों से dna की। लास्ट लेक्चर में आपको याद होगा हमने डिस्कस किया था कि ना तो प्रोटीन हेरिडिटरी मटेरियल हैं और ना ही आरएनए, बल्कि dna को ये एजाज़ हासिल है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उसे एक जनरेशन आफ्टर जनरेशन इंफॉर्मेशंस को पास करने वाला और रिटेन रखने वाला मॉलिक्यूल बनाया। तो अब उसी पर्टिकुलर मॉलिक्यूल की डिस्कवरी की बातें आपसे करने वाले हैं, that is called as DNA. तो बात यह my dear students, Friedrich Miescher, year was 1869। तो 1869 में Friedrich miescher ने एक्सपेरिमेंट किया, बताया गया आप लोगों को बहुत पहले से भी, दोबारा से लिख देते हैं कि इसने लिए थे sperm cells of the fish और इस तरीके से उसने बहुत से ह्यूमन सेल लिए और उस पर्टिकुलर सेल को उसने फ्रैक्शनेट किया और फ्रैक्शनेट करने के बाद उसमें से निकाल लिए उसने न्यूक्लियस, और फिर उन पर्टिकुलर न्यूक्लियाई में से उसने जेंटल डिसरप्शन की और जेंटल डिसरप्शन के बाद जो सब्सटेंस बाहर निकला उसने उसको नाम दिया न्यूक्लियन, और वो जो न्यूक्लियन था उसका कलर वाइट था। फिर जब उसने उस पर्टिकुलर मटेरियल की चेक की क्या पीएच, तो पता चला कि वो एसिडिक है, तो नाम रख दिया गया न्यूक्लिक एसिड। यानी कि हम न्यूक्लिक एसिड की बातें करने वाले हैं। और I hope कि आप में सक्सेस स्टूडेंट्स को वो चैप्टर, वो वाला लेक्चर याद होगा जिसमें हमने ये सारी डिस्कशन बहुत डिटेल से की थी आप लोगों के साथ। 1869 यानी कि मेंडल के वर्क के पब्लिश होने के 4-5 साल के बाद डिस्कवर हो गया था न्यूक्लिक एसिड। फिर my dear students निस्फ सेंचुरी गुजर गई, यानी कि 50 साल गुजर गए। इन 50 सालों में there was no improvement. 50 years तक हमारे बायोलॉजिस्ट, हमारे बायोकेमिस्ट्स, हमारे scientist, they remain all together what silent. फिर तकरीबन 50 साल गुजरने के बाद हम बात कर रहे हैं 1920 की। 1920 में फिर एक ब्रेक थ्रू आया, and this time breakthrough was by a biochemist and his name was P.A. Levine.
बहुत से लोग इसे लवीन और बहुत से लोग इसे लेवीन बोलते हैं। Whatever you want to say, most important thing are again spell that you should know कि 1920 में P A Levene, who was basically a biochemist, उसने हमें dna की नेचर के बारे में बताया। उसने बताया कि जो हमारा dna है it consist of three things, और जो थ्री थिंग्स थी उनमें से एक का नाम क्या था हमारे स्टूडेंट्स? पेंटोज शुगर। याद रखें ये कोई नई बात नहीं है, ये बातें आप लोगों से पहले से हुई हुई हैं कि पेंटोज शुगर थी। और पेंटोज शुगर का मतलब यह है कि इसमें पांच कार्बन एटम है। लुक एट दिस इमेज कि इस पेंटोज शुगर मींस पांच कार्बन वाले कंपाउंड की दो पॉसिबल फॉर्म्स हो सकती हैं। एक जो अपीयर हो रही है up, it is called as ribose sugar. अगर आप इसमें number of carbon atom find करें तो वो होगी पाँच, ऑक्सीजन एटम फाइंड करेंगे तो वो भी होंगे पाँच, और अगर हाइड्रोजन एटम की बात करेंगे तो होंगे दस। फॉर्मूला बन जाएगा C five H ten O five. लेकिन अगर आप इसी के सिस्टर मॉलिक्यूल की बात करें तो आपको नज़र आ रहा है कि इसमें अब भी पांच कार्बन एटम है सी फाइव, और अगर आप बात करेंगे हाइड्रोजन की तो वो वो भी कितनी है ten, like previous one H ten. लेकिन अगर आप इसकी ऑक्सीजन काउंट करेंगे तो क्या वो भी पांच हैं? तो आंसर इज नो, यहाँ पे ऑक्सीजन हो गई है चार, तो फॉर्मूला बनेगा C five H ten O four. सवाल ये हमारे स्टूडेंट्स कि ऑक्सीजन कहाँ मिसिंग है? Any any guess? Yes, perfect, आपने बिल्कुल सही कहा है कि कार्बन नंबर टू पे ऑक्सीजन नहीं है। ठीक है, सवाल ये है कि यहाँ पे दो किस्म की राइबोजेस, दो किस्म की पेंटोजेस क्यों हैं? तो आंसर इज कि C five H ten O five पाया जाता है आर एन ए में और इसे हम बोलते हैं राइबोज शुगर। लेकिन C five H ten O four जिसके अंदर ऑक्सीजन की कमी है, that is called as deoxyribose sugar and it is integral part of DNA. आए लिखते हैं आप लोगों के लिए। दो फॉर्म में एग्जिस्ट करता है C five H ten O five, it is integral part of RNA, ये आरएनए का पार्ट है। और अगर आप देख रहे हैं C five H ten C five H ten O four को, तो it is integral part of DNA. तो इस तरह से मेरे पास दो किस्म की राइबोज शुगर पाई जाती है।
Next thing is phosphate. Next thing is, my dear students, what? Phosphate. Usually we call it as inorganic phosphate and we write it as Pi, and its formula is H3PO4. और अगर आप इसका स्ट्रक्चर ड्रॉ करना चाहेंगे, it is not that much difficult. There is a central phosphate that has got 3 OH ions on three sides and it is crowned with oxygen, and it is crowned with oxygen, और इसके ऊपर ऑक्सीजन का क्राउन है। रिमेंबर ये दो लाइंस हैं, सॉरी ये मिक्स मिक्स हो गई हैं। There are two lines, I want to make it clear for you कि यहाँ पे दो lines. This is the formula of phosphate, inorganic phosphate H3PO4। और जो तीसरी चीज़ है that is called as nitrogenous base. और नाइट्रोजनस बेसिस आपको पता है कि दो डिफरेंट फॉर्म एग्जिस्ट करती हैं। एक को हम लोग बोलते हैं larger nitrogenous bases, larger nitrogenous bases. देखते हैं कि हम उन्हें लार्जर क्यों बोलते हैं। आंसर is कि इस पर्टिकुलर केस में हमारे पास दो रिंग्स बनते हैं। आए आपको बना के दिखाते हैं। लुक एट दिस, ये मेरे पास एक कार्बन है, ये दूसरी, ये तीसरी, ये चौथी, ये पांचवी और ये छठी, राइट। लेकिन इस वाले केस में जब हम बात करेंगे किसकी, नाइट्रोजनस बेसिस की, तो इन्हें हम नाइट्रोजनस बेसिस कहते ही इसलिए हैं बिकॉज कि इसकी इस पोजीशन पे और इस पोजीशन पे कार्बन नहीं होती बल्कि नाइट्रोजन होती है। क्या होती है हमारे students? Nitrogen. N is here and N is here. अगर मैं आप अगर आपको याद हो तो मैंने आपको लिखवाया था कि हम इसको ऐसे याद करते हैं, N C N C C C. क्या बोलते हैं हम इसे? N C N C C C. इसका मतलब ये है कि मैं इस पर्टिकुलर रिंग की काउंटिंग कहाँ से शुरू करूंगा? यहां से स्टार्ट करूंगा। वन, ये है वन, ये है टू, ये है थ्री, ये है फोर, ये है फाइव और ये है सिक्स। तो बेसिकली एक हेक्सागोन है लेकिन ये एक हेट्रोसाइक्लिक कंपाउंड है। इसका मतलब ये कि इसमें दो किस्म के एलिमेंट्स शामिल हैं। One of them is carbon, other one is nitrogen, therefore it is heterocyclic, right my dear students. और इसका दूसरा रिंग मेरे पास कहाँ है या कैसे बनता है, तो इसको ब्लैक से लिखते हैं ताकि आपको समझ आ जाए। वो इसके साथ अटैच है by means of N C N. Again हमने यहाँ पर एन सी एन को लिखना है, एन सी एन।
राइट। बाकी बातों का आप लोगों को पता है, आपको इस बात का अंदाज़ा भी है कि कार्बन की वैलेंसी चार होती है, नाइट्रोजन की वैलेंसी हमारे पास तीन होती है, राइट। तो इस सिलसिले में जो अगला काम है आप लोगों के पास वो ये है कि आप सबसे पहले इनकी वैलेंसीज बैलेंस करें। तो उसके लिए आप एक लाइन यहाँ लगाएंगे, एक लाइन यहाँ लगाएंगे, एक लाइन यहाँ लगाएंगे, एक लाइन यहाँ लगाएंगे, और जो कार्बन जो नाइट्रोजन वन और टू के दरमियान में है यहाँ डबल बॉन्ड एग्जिस्ट कर रहा है और थ्री फोर में भी डबल बॉन्ड एग्जिस्ट कर रहा होता है। यहाँ पर भी हमारे पास सिर्फ एक ही डबल बॉन्ड है that is lying between nitrogen and carbon, और यहाँ पे आगे सिंगल सिंगल बॉन्ड्स प्रेजेंट हैं, राइट माय डियर स्टूडेंट्स। तो मेरा कहने का मकसद ये है माय डियर स्टूडेंट्स कि इस तरीके से आ, बन जाते हैं मेरे पास कार्बन की वैलेंसी चार चार, यहाँ पे भी देखें हाइड्रोजन लगेगी चार हो जाएगी, यहाँ पे दो तीन ऑलरेडी प्रेजेंट है, एक ऊपर लगाऊंगा मैं अमाइनो ग्रुप, तो इसकी वैलेंसी भी क्या हो जाएगी मेरे पास पूरी हो जाएगी, मीन्स चार हो जाएगी। तो valency of nitrogen should be three, valency of carbon should be four and valency of nitrogen should be one, sorry three. तो इस तरीके से ये बन जाता है मेरे पास पहला लार्जर नाइट्रोजनस बेस, और इसको हम कहते क्या हैं जनाब, इसे हम नाम देते हैं ए, ए स्टैंड्स फॉर एडिनिन। तो ये पहली नाइट्रोजनस बेस है, राइट। और अगर आप इसकी सिस्टर नाइट्रोजनस बेस की बात करें तो उसका नाम है गुआनिन। आइए देखते हैं कि हम गुआनिन को कैसे बना सकते हैं। तो answer is again very simple, हम हमेशा स्टार्ट लेंगे वही एन सी एन से। तो आपकी सहूलत के लिए हम यहाँ पे लिखते हैं एन और यहाँ भी लिख देते हैं एन, राइट, और बाकी सब जगहों पे हम लिखेंगे क्या, C C C, N C N, then C C and C, right. और फिर आपको याद है कि हमने क्या बोला था कि यहाँ पर भी हम लिखेंगे व्हाट, एन, यहाँ पे भी लिखेंगे क्या, एन। मैं चाह रहा हूँ ताकि आपको कलर कोडिंग चेंज ना हो, तो यहाँ पे हम यही लिख रहे हैं आप लोगों के साथ एन एंड देन एन, और फिर जाहिर है हमें यहाँ लिखना पड़ेगा क्या, सी, राइट। तो बेसिक स्ट्रक्चर हमने बना लिया है, वैलेंसी दोबारा से पूरी करेंगे। पहले हम इन सब लाइनों पे एक, एक, एक लाइन से जोड़ेंगे, राइट, सिंगल लाइन से जोड़ेंगे, और उसके बाद हम इनके वैलेंसी को करेंगे पूरा कर देंगे। आपने याद ही रखना है माय डियर स्टूडेंट्स, बात बड़ी इंपॉर्टेंट है और पते की है वो ये कि एडिनिन में अमाइनो ग्रुप कार्बन नंबर चार पे अटैच है और गुआनिन में अमाइनो ग्रुप कार्बन नंबर दो पे अटैच है।
राइट। बात समझ गई आप लोगों को? फिर ये वैलेंसी हो गई मेरे पास क्या, पूरी। देन अगर आप इस कार्बन की बात करें तो किसी Phosphate की तरह से ये वाली कार्बन भी क्राउन्ड है with oxygen, it is crowned with oxygen, right. इसके अलावा आपने इसके अंदर कोई चीज़ याद नहीं रखनी, आपने सिर्फ और सिर्फ अब इसकी वैलेंसी पूरी कर देनी है। तो एक ऐसा molecule that is crowned with oxygen and has got amino group at carbon number 2 is none other than guanine. It is represented by capital G. ये जो दो बड़ी नाइट्रोजनस बेसेस है, मींस एडिनिन और गुआनिन, इनको हम लोग मिला के एक ही नाम देते हैं and that very name is called as purine. आपको याद होगा मैंने बोला था कि प्यूरिन का नाम छोटा है लेकिन इसकी दो नाइट्रोजनस बेसेस वो बहरहाल क्या हैं, काफ़ी बड़ी बड़ी हैं, because they consist of two rings. One ring consist of 6 corners and other ring consist of 5 corners. तो ये बन गई मेरे पास क्या, नाइट्रोजनस बेस की पहली type, that is called as purine. और अब हम बात करते हैं छोटी नाइट्रोजनस बेसेस की, जिसे मैं आम तौर पे कट के नाम से याद करवाता हूँ, बिकॉज कि हमारी पिरिमिडीन में तीन किस्म के नाइट्रोजनस बेसेस शामिल हैं, राइट? जाहिर है साइटोसिन, यूरासिल और थायमीन। आए हम इनको भी बनाना सीखते हैं इस पर्पस के लिए। चूंकि ये छोटी हैं तो इसके अंदर सिर्फ और सिर्फ एक ही रिंग शामिल होगा, तो सबसे पहले हम रिंग्स ड्रॉ करते हैं। जाहिर है हम स्टार्ट करेंगे एन से, एन यहाँ पे लिखेंगे तो उसको छोड़ रहा हूँ मैं आप लोगों के लिए, फिर यहाँ पे सी आएगा, सी लिख रहा हूँ, फिर आएगा उसे छोड़ रहा हूँ, फिर आगे हमारे पास सारे क्या आ जाएंगे, सी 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 आ जाएंगे। यही काम यहाँ पर भी कर लेते हैं, पहले से हम इन सब का सी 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 लिख लेते हैं, राइट। यहाँ पे हम यही वाला काम कर लेते हैं, हम यहाँ पर सी सी लिख लेते हैं, राइट। और जो बाकी मेरे पास बच गए हैं वो नाइट्रोजन है, इसलिए हम लोग इसको एन से लिख लेते हैं, एन एंड देन एन। यहाँ पर भी हम लिखेंगे क्या, एन, और यहाँ पर भी लिखेंगे एन, सिमिलरली एन यहाँ पर और एन यहाँ पर। Now we have made the infrastructure, यानी कि हम बेसिक चीज़ें बना चुके हैं। हमें पता है कि हमेशा N C N C C C, N C N C C C, और फिर वही बात है N C N C C C ही चलना है।
राइट। मैं ये रिकमेंड करूंगा कि आप सबसे पहले इस सेंट्रल मॉलिक्यूल को बनाना सीखें, और सेंट्रल मॉलिक्यूल का नाम क्या है? U. U stands for uracil. यानी कि अगर आप लोगों को यूरासिल बनाना आ जाता है तो आप लोगों के लिए बाकी दो चीज़ें बनाना आसान हो जाएगी, मीन साइटोसिन और थाइमीन। देखते हैं कि हम यूरासिल को आसानी से कैसे बना सकते हैं। By placing two oxygen crowns, by placing two oxygen crown, one at carbon number 2, one at carbon number 2 and one at carbon number what 4, right. अगर आपको ये वाला स्ट्रक्चर याद है इतना, तो आगे तो कोई मुश्किल बात नहीं है। आगे तो सिर्फ और सिर्फ आप लोगों ने क्या करना है, वैलेंसी पूरी करनी है, तो वैलेंसी आप पूरी कर सकते हैं by just placing lines over here. Look at this. तो पहला काम आपने याद रखना है कि आपने N C N C C C के साथ दो ऑक्सीजन क्या लगानी है, एटम्स लगा देनी है, one at carbon number 2, other at carbon number 4। ठीक है। अब देखिए my dear students, अगर आप क्या करते हैं कि आप इसी मॉलिक्यूल को उठाकर यहाँ पे ड्रॉ करते हैं, देखें मैं वैसे ही ड्रॉ कर रहा हूँ, नो डिफरेंस एट ऑल, लेकिन अब मैं कार्बन नंबर 4 पे प्रेजेंट ऑक्सीजन की बजाय, कार्बन नंबर 4 कौन सा था, ये वाला, कार्बन नंबर 4 पे ऑक्सीजन की बजाय अगर मैं अटैच कर देता हूँ एक N H two group, right, तो ये बन जाएगा मेरे पास क्या, cytosine. It will become cytosine. तो साइटोसिन बनाने के लिए आप लोगों ने बेसिकली कार्बन नंबर 4 पे अमाइनो ग्रुप अटैच करना है, राइट। अब हम चलते हैं लास्ट चीज की तरफ, that is called as what, thymine. Thymine बनाने के लिए आप लोगों ने अगेन पहले तो बात है इनको आपस में लिंक कर देंगे आप, ये आपने लिंक कर दिया इन सबको, और यहाँ पे अभी भी प्रेजेंट है वही ऑक्सीजन वाला क्राउन। तो इन तीनों में ऑक्सीजन क्राउन कॉमन है, यहाँ पर भी, यहाँ पर भी और यहाँ पर भी, no difference at all. Variation is basically lying at carbon number what, 4। 4 पे अगर अमाइनो ग्रुप है तो क्या है मेरे पास, साइटोसिन, और अगर ऑक्सीजन है तो क्या है, यूरासिल। लेकिन अगर मैं इस यूरासिल वाले ऑक्सीजन के साथ एक एडिशन करूं कि मैं इस कार्बन नंबर 5 पे C H three methyl group लगा दूं, तो फिर ये मेरे पास बन जाएगी क्या, थाइमीन। तो अगर आप लोगों को my dear students ये वाला सेंटर एटम मॉलिक्यूल याद है, ठीक है, तो इसमें सिर्फ एक सब्स्टिट्यूशन करके आप बना सकते हैं अमाइनो ग्रुप, और इसमें एक एडिशन करके बना सकते हैं थाइमीन। तो आपने, मैं दोबारा बोल रहा हूँ, याद करना है यूरासिल। यूरासिल की करेंगे सब्स्टिट्यूशन तो बन जाएगी क्या, एडिनिन, और अगर करेंगे मिथाइलेशन या एडिशन तो बन जाएगी क्या? थाइमिन। तो आप लोगों ने ये फॉर्मूला ऐसे याद भी करने हैं बिकॉज कि हम आपसे ये वाली बात भी पूछ सकते हैं। तो हेंस ये जो तीन किस्म की नाइट्रोजनस बेसेस हैं we collectively say them as smaller nitrogenous bases. ये छोटी हैं, इसमें दो रिंग नहीं है, इसके अंदर एक रिंग है। तो जब मेरे पास एक एक रिंग होगा तो हम इसे बोलेंगे स्मॉलर नाइट्रोजनस बेसिस, लेकिन इनका नाम बड़ा है और हम इसे नाम कह देते हैं पिरिमिडीन्स, राइट। तो इन सारी की सारी इंफॉर्मेशंस को हमें friedrich miescher ने दिया 1869 में। दोबारा से दोबारा से क्विक रिव्यू लेते हैं। सबसे पहली बात यह है कि 1869 में एस पी ए लिवीन और लेविन ने बताया कि हमारा dna रिपीटेड यूनिट्स पे कंसिस्ट करता है। हर हर रिपीट या हर यूनिट क्या कहलाती है? न्यूक्लियोटाइड। और हर न्यूक्लियोटाइड के अंदर तीन चीज़ें शामिल होती हैं। One of them is called as a pentose sugar, और उसकी कार्बन नंबर फाइव पे अटैच होती है Phosphate, और कार्बन नंबर वन पे अटैच होती है इन पांचों में से कोई एक nitrogenous base. Who gave us this information? P A Levene in 1920। इसके बारे में फर्दर इंफॉर्मेशन के लिए और इंफॉर्मेशन में क्या क्या मिली इसके लिए मूव करते हैं to the next part of the board. Yes my dear students, बात की थी हमने आप लोगों से पी ए लिवीन की, यू कैन से डिडक्शंस की या जो उसने डिड्यूस किया। आए हम उनको आपस में जोड़ के देखते हैं। ऐसा करते हैं कि हम लोग सबसे पहले एक पेंटोज शुगर ड्रॉ करते हैं। This pentose sugar is C one, C two, C three and C four. These are four carbon atoms और they are connected with one another by means of oxygen bond. यहाँ पे ऑक्सीजन होगी, इससे अटैच होगी इससे। तो ये मेरे पास बेसिकली एक पेंटोज शुगर है, लेकिन चूंकि इसमें चार कार्बन अटैच हैं तो लिहाजा इस रिंग को मैं फ्यूरानोज रिंग का नाम दूंगा। और इसकी कार्बन नंबर फाइव कहाँ अटैच होती है? It is basically protruding out of the plane, ये प्लेन से बाहर निकली हुई है, इसलिए हम इसे बोलते हैं कि it is something like the sailor of the boat. ठीक है, किसी एक कश्ती के बाद पैमा की तरह से ये बाहर निकली हुई होती है। और it is something like it के जैसे हम हमने अपनी कार के ऊपर कोई एंटीना लगाया हुआ हो तो वो कार की सरफेस से बाहर निकला हुआ होता है। This carbon number five is over here and then look at this कि अगर ये डीऑक्सीराइबोज शुगर है तो फिर इसी कार्बन नंबर थ्री पे तो ओ एच प्रेजेंट है, लेकिन कार्बन नंबर टू पे सिर्फ एच प्रेजेंट होगा, बिकॉज कि मैंने कार्बन नंबर टू में से ऑक्सीजन निकाल दी है, therefore its name is राइबोज शुगर, राइट। अब इस कार्बन नंबर 5 पे अटैच होती है क्या, एक Phosphate, और Phosphate का फार्मूला आप लोगों को याद है मैंने क्या बोला था, ये होता है एच थ्री पी ओ फोर, ये है फार्मूला Phosphate का। और कार्बन नंबर 1 पे क्या अटैच होती है, कार्बन नंबर 1 पे अटैच होती है मेरे पास कोई भी nitrogenous base, N B nitrogenous base. और अभी डिस्कस किया मैंने आप लोगों से कि इधर this particular nitrogenous base can be a purine और it can be a pyrimidine, ये दोनों में से कोई भी हो सकती है। और आपको याद है कि जब मैंने बात की थी प्यूरिन की तो it can be इधर एडिनिन और इट कैन बी गुआनिन, दोनों में से कोई भी लग सकती है। अगर यहाँ पे अटैच हुई एडिनिन तो इसका नाम हो जाएगा एडिनिन न्यूक्लियोटाइड, और अगर यहाँ पे अटैच हुआ जी तो यह बन जाएगा ग्वानोसिन न्यूक्लियोटाइड और ग्वानिन न्यूक्लियोटाइड, ठीक है। तो अगर मैं बात करूंगा पिरिमिडीन की तो मैंने आपके लिए वर्ड यूज किया था कट। मैंने वो यूज द वर्ड कट, तो इसका मतलब क्या है कि इधर it can be a cytosine, it can be a uracil और it can be a thymine, तीनों में से कोई भी हो सकती। तो मतलब ये हुआ कि किसी भी न्यूक्लियोटाइड में तीन चीजें होंगी, डीऑक्सीराइबोज शुगर, Phosphate और एक नाइट्रोजनस बेस। कितनियों में से? पांच में से। It may be adenine, guanine, cytosine, uracil और थाइमिन, कोई भी हो सकती है। तो जो नाइट्रोजनस बेस यहाँ पे अटैच होगी वही उसका नाम होगा, right. It may be adenine, it may be guanine, it may be cytosine, it may be uracil, it may be thymine, right. सवाल ये है कि पी एलेविन ने बताया था कि ये न्यूक्लियोटाइड्स आपस में क्या करेंगे, अपने आप को बार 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 रिपीट करेंगे। मिसाल के तौर पे ऐसा करते हैं कि हम इस पर्टिकुलर न्यूक्लियोटाइड को रिप्रेजेंट करते हैं सिर्फ एक चीज से, नाइट्रोजनस बेस के रेफरेंस से, से कि अगर ये मेरे पास एक एडिनिन न्यूक्लियोटाइड है तो ये जुड़ सकता है थाइमिन न्यूक्लियोटाइड के साथ, ये जुड़ सकता है यूरस, साइटोसिन न्यूक्लियोटाइड के साथ, जुड़ सकता है थाइमिन न्यूक्लियोटाइड के साथ, तो ये आपस में जुड़ सकते हैं, न्यूक्लियोटाइड्स आपस में जुड़ सकते हैं। सवाल ये है कि ये वाला न्यूक्लियोटाइड इस न्यूक्लियोटाइड से कैसे जुड़ा, ये इससे कैसे जुड़ा, ये इससे कैसे जुड़ा। तो इसको समझाते हैं आप लोगों को प्रॉपर ड्रॉ करके, कोई मुश्किल सी बात नहीं है। ये है मेरे पास एक न्यूक्लियोटाइड, इसके नीचे हम एक और न्यूक्लियोटाइड लिख लेते हैं। तो क्या करना पड़ेगा, ज़ाहिर है ये पांचों कंपोनेंट दोबारा लिखने पड़ेंगे, phosphate, pentose sugar, nitrogenous base. तो स्टार्ट करते हैं किससे, Phosphate से। What is the formula of phosphate? H three P O four लिख रहे हैं आप लोगों के लिए। से this one, this one, this one and this one, ये क्या है, Phosphate. इसने जुड़ना है किसके साथ, पेंटोज शुगर के साथ। पेंटोज शुगर लिखते हैं आप लोगों के लिए। This is basically C five This is C4, this is C3, this is C2, this is C1, and you know C1 will link with C4 by means of oxygen bridge. तो ऑक्सीजन ब्रिज हम यहाँ पर भी लगा रहे हैं। C1 is going to link up with C1 by means of a oxygen bridge. C1 is linking with C4 by means of oxygen bridge. C1 is linking with C4 by means of oxygen bridge. Right. यहाँ पर क्या प्रेजेंट है? यहाँ प्रेजेंट है OH. Remember it is important. यहाँ प्रेजेंट है OH. ठीक। अब कार्बन नंबर वन पे मैंने अटैच करनी है क्या? कोई भी नाइट्रोजनस बेस, मैं यहाँ पे इसको NB के तौर पर ही लिख रहा हूँ, कोई भी nitrogenous base, it may be adenine, guanine, cytosine, thymine, uracil, whatever may be, यहाँ कुछ भी लिख सकता है। कार्बन नंबर टू पे क्या अटैच था? H। यहां भी होगा अटैच क्या? H, because it is deoxyribose sugar. Carbon number three पे क्या अटैच था? गौर करें OH, तो यहां पर भी क्या अटैच है? कार्बन थ्री पे OH, राइट। कार्बन नंबर फाइव पे अटैच है Phosphate, यहां भी कार्बन नंबर फाइव पे अटैच है क्या? Phosphate. No difference at all. हमने इस पूरे यूनिट न्यूक्लियोटाइड को इस पूरे यूनिट से जोड़ना है, राइट। दोबारा लिख देता हूं आप लोगों के लिए कि हमने इस पूरे यूनिट को, इस पूरे यूनिट को that is called as one nucleotide, इसको हमने इसके साथ जोड़ना है, इसके साथ। How we can do it, ये हम करना चाह रहे हैं। अगर आपको कॉन्सेप्ट समझ आ गया है तो इसको मिटाते हैं because it is looking odd. हमने इसको इससे जोड़ना है, मिटा देते हैं इसको, right my dear students. Concept is important, आपको समझ आ गई है। मैंने इसको इससे जोड़ना है, कोई मुश्किल बात नहीं है। पहले न्यूक्लियोटाइड का कार्बन नंबर थ्री क्या रखता है? OH। न्यूक्लियोटाइड नंबर टू का कार्बन नंबर फाइव पे प्रेजेंट Phosphate क्या रखता है? OH। दोबारा रिवाइज कर रहा हूं because अगला सारा चैप्टर इस बात पे बेस करता है। मैं इतना इतना जोर क्यों लगा रहा हूं आपको समझाने के लिए? अगला सारा चैप्टर इस एक बॉन्ड पे बेस कर रहा है। So be focused, be concentrating, right. Carbon number three, nucleotide number one की बात हो रही है। It may be nucleotide number twenty one, it may be twenty two, it may be hundred, it may be hundred and one. कोई भी न्यूक्लियोटाइड, उसका जो ऊपर वाला न्यूक्लियोटाइड होगा उस पे कार्बन नंबर थ्री क्या रखता है? OH।
और अगला न्यूक्लियोटाइड कार्बन नंबर फाइव पे क्या रखता है? Phosphate. जो ही ये वाले दो एच आमने सामने आएंगे तो यहाँ पे एलिमिनेशन हो जाएगी वाटर की, इसका एच और इसका ओ एच फारिग हो जाएंगे, राइट। रिजल्ट में इस ऑक्सीजन के पास होगा इलेक्ट्रॉन फारिग और इस Phosphate के पास भी होगा क्या, एक इलेक्ट्रॉन स्पेयर या फारिग। वो कहेंगे तन्हा तन्हा यहाँ है जीना, कोई बात है तो आओ शेक हैंड कर लेते हैं, जिसके रिजल्ट में ये वाली ऑक्सीजन इस Phosphate से क्या करेगी, शेक हैंड कर लेगी और यहाँ पे एक बॉन्ड बनाएगी जिसका नाम है फॉस्फोएस्टर बॉन्ड। ये है Phosphate ester bond, ठीक है। सिमिलरली ऐसा ही एक बॉन्ड यहां भी बनेगा। लुक एट this, यहां भी यही बॉन्ड बन रहा है, यहां पे भी Phosphate का OH और इसी कार्बन पर फाइव को OH आमने सामने हैं, तो यहां पे भी क्या होगा my dear students, यहाँ पे भी हम H two O को यहाँ से रिमूव कर देंगे। अब एक इलेक्ट्रॉन फारिग इस ऑक्सीजन का, एक इलेक्ट्रॉन फारिग इस आ, कार्बन का, तो वो भी क्या करेंगे, कहेंगे वही बात तन्हा तन्हा जीना ये कोई बात है तो आओ दोस्ती कर लेते हैं, तो ये भी क्या करेंगे आपस में दोस्ती कर लेंगे और एक फॉस्फोएस्टर बॉन्ड यहाँ बन जाएगा। अब हम करते क्या हैं, इन दोनों के दोनों बॉन्ड्स को एक ही नाम से पुकारते हैं। क्या नाम है तुम्हारा? तो आंसर is phosphodiester bond, यानी कि एक ऐसी Phosphate जो एक esterbond ऊपर बना रही है और एक esterbond नीचे बना रही है। भाई सवाल ये है कि हम इसमें से किस बॉन्ड को बोलेंगे esterbond? तो आंसर is pock bond को, POC, POC, POC bond. ये पीओसी ऊपर और ये वाला पीओसी नीचे। तो जब हमारे पास पीओसी पीओसी बॉन्ड आपस में इकट्ठे हों एक ऐसे मॉलिक्यूल के साथ that is crowned with oxygen, तो उसे हम बोलते हैं esterbond. चूंकि यहाँ Phosphate शामिल है तो बोलेंगे फॉस्फो एस्टर, चूंकि दो बन रहे हैं तो बोलेंगे फॉस्फोडाइएस्टर। वेन एवर, आज की पंच लाइन, आखिरी और मोस्ट इंपॉर्टेंट बात कि जब भी मैंने दो न्यूक्लियोटाइड को आपस में जोड़ना है तो मुझे फॉस्फोडाइएस्टर बॉन्ड ही बनाना पड़ेगा। अब आज की सबसे अहम बात और इस पर्टिकुलर चैप्टर की फाउंडेशन, आप ऐसे दस अमीनो एसिड जोड़े, सॉरी दस न्यूक्लियोटाइड जोड़े, या सौ न्यूक्लियोटाइड जोड़ें या हजार न्यूक्लियोटाइड जोड़ें या लाख न्यूक्लियोटाइड जोड़ें, हमेशा क्या होगा कि जो सबसे पहला न्यूक्लियोटाइड होगा उसका कार्बन नंबर फाइव अपने Phosphate के साथ हमेशा अवेलेबल है to make a bond. Similarly इस पर्टिकुलर चेन का, चाहे ये दस पे कंसिस्ट कर रही है या सौ पे कंसिस्ट कर रही है, उसका आखिरी कार्बन नंबर तीन अपने ओ एच के साथ अवेलेबल है टू इलोंगेट द चेन। ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, बड़े फोकस करने वाली बात है कि कार्बन नंबर थ्री पे ओ एच का होना बहुत ज़रूरी है। अगर कार्बन नंबर थ्री पे my dear students की तरीके से ओ एच ना हो, हम उसे एक्सपेरिमेंटली रिमूव कर दें या यहाँ पे म्यूटेशन हो जाए, तो फिर चेन इलोंगेशन क्या होगी, रुक जाएगी, राइट। इसलिए हम, आपको याद होगा कि हमने पार्ट टू, पार्ट वन में ये बात कही थी कि हमारा हमारा dna दो स्ट्रैंड पे कंसिस्ट करता है, आपको याद होगा। और मैंने ये बोला था कि एक चेन का नाम होता है फाइव बार थ्री बार चेन। उसमें जो फाइव बार था वो ये Phosphate वाला बार है और जो थ्री बार है वो ये ओ एच वाला यू कैन से एंड है। तो फाइव बार थ्री बार वाला क्या है, एक पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन है। और आपको ये वाली बात भी याद होगी कि हमने बोला था कि DNA is basically a double helical structure, और जो डबल हेलिकल स्ट्रक्चर है they always lie anti parallel to each other. भाई पैरेलल तो हैं, पैरेलल का मतलब क्या है, दोनों एक दूसरे के साथ इक्वल इक्वल फासले पे चलते जा रहे हैं, किसी लाइन की दो पटड़ियों की तरह से, किसी दरिया के दो किनारों की तरह से। तो पैरेलल तो है, लेकिन प्रॉब्लम क्या है, इनके डायरेक्शन ऑपोजिट है। अगर इसका फाइव बार ऊपर है तो इसका फाइव बार नीचे है, अगर इसका थ्री बार नीचे है तो इसका थ्री बार ऊपर। तो जब दो चेन्स एक दूसरे के साथ साथ चल रही हों लेकिन डायरेक्शन में ऑपोजिट हों, तो हम क्या टर्म यूज करते थे, बिल्कुल ठीक, anti parallel chain, anti parallel chain, right. तो आपसे आज की डिस्कशन में जो बात बतानी है वो यही है कि किसी भी न्यूक्लियोटाइड का आगाज कार्बन नंबर पाँच से होता है और वो वाला न्यूक्लियोटाइड अपनी चेन को इलोंगेट करवा सकता है at carbon number three. It can never occur at carbon number two because there is no H, no O H. और आपको ये भी याद है कि जब हम दो ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल दूसरे के पास लेके आते हैं और उसमें से हम लोग वाटर निकालते हैं तो it is called as condensation reaction. तो ये एक कॉन्डेंसेशनल सिंथेसिस हो रही है, it is called as condensational polymerization because we are going to combine too many molecules together and want to make a huge polymer structure of the nucleotides. Therefore, it is called as condensational polymer.
देखते हैं इस पर्टिकुलर मॉलिक्यूल के बारे में और मजीद बातें हमें किस किस साइंटिस्ट ने क्या क्या स्टडी करने के बाद बताई हैं। इसके लिए मूव करते हैं last part of the board पे। यस my dear students, अब बात करेंगे आप लोगों से एक और साइंटिस्ट की जिसका नाम मेरे पास क्या था, Erwin chargaff. Erwin Chargaff, right my dear students. इस साइंटिस्ट ने केमिकल एनालिसिस नहीं किया, इसने हमें क्वांटिटेटिव एनालिसिस दिया, यानी कि इसको ये बात पता थी कि मेरे पास एडिनिन भी होता है, गुआनिन भी होता है, साइटोसिन भी होता है, थाइमिन भी होता है और यूरासिल भी होता है, सब कुछ है। लेकिन he want to know the proportionate, you can say combination of these things. उसे पता चला कि बेसिकली एडिनिन का नंबर, एडिनिन का नंबर हमेशा थाइमिन के नंबर के बराबर होता है। जब उसने क्या की, क्वांटिटेटिव स्टडी की, तो पता चला कि दुनिया में मैं dna कहीं से भी निकालूं, कहीं से भी निकालूं, उसमें एडिनिन न्यूक्लियोटाइड का नंबर थाइमिन न्यूक्लियोटाइड नंबर के हमेशा बराबर होता है। फिर उसने क्या फाइंड किया कि बिल्कुल ठीक है कि अगर मैं साइटोसिन के नंबर की बात करूं तो वो हमेशा गुआनिन के नंबर के बराबर होता है। यानी कि हम कहना ये चाह रहे हैं कि adenine is equal to thymine and cytosine is equal to guanine. उसने फर्दर एक चीज और नोट की कि अगर मैं एडिनिन और गुआनिन के नंबर की बात करूं, अगर मैं एडिनिन और गुआनिन के नंबर की बात करूं तो उनका सम हमेशा, आ, साइटोसिन थाइमिन के नंबर के बराबर होता है, right. So sum of A and G, that is basically what? Purine, it is equivalent to sum of cytosine and thymine, that is what? Pyrimidine. तो हम लिख रहे हैं कि number of purine molecules, number of purine molecule is always equal to number of pyrimidine molecules. ये एक बहुत ही जबरदस्त किस्म की फाइंडिंग थी। जाहिर है इसके लिए इस पर्टिकुलर साइंटिस्ट Erwin chargaff को काफी ज्यादा क्वांटिटेटिव, क्वांटिटेटिव टेस्ट करने पड़े होंगे, लेकिन वो ये बताने में बहरहाल कामयाब हुआ कि number of purine molecule are always equal to number of pyrimidine molecules in a given molecule of the DNA. बात समझ आई आप लोगों को? अब हम करेंगे क्या, that is regarding the diameter of molecule, वो हमें किस तरह पता चली। तो पहली बात तो ये है कि अभी हमें देखना है कि वो इंफॉर्मेशन है क्या। तो आंसर is कि जो हमारा dna है, it is a molecule, DNA is a molecule that has got a uniform diameter, that has got a what? Uniform diameter.
ठीक है, इस पर्पस के लिए हमारे पास एक ब्रिटिश फिजिसिस्ट था, लिखते हैं there was a British physicist, right my dear students, and her name was Rosalind Franklin, right. इस पर्पस के लिए इट इज हर पिक्चर। आप देख सकते हैं कि ये जो मोहतरमा थी ये बेसिकली एक रेडियोलॉजिस्ट थी। Whenever we use the term radiologist, it means she was doing experiments with radiations. और उसने जिस टेक्निक का सहारा लिया उसे हम नाम देते हैं एक्सरे डाइफ्रैक्शन एनालिसिस। क्या उसने किया स्टूडेंट्स हमारे पास? X-ray, x-ray diffraction technique use की उसने। समझते हैं कि यह टेक्निक क्या है। बड़ी सिंपल सी बात यह है कि उस पर्पस के लिए करना क्या पड़ता है, हम लोगों को dna लेना पड़ता है और उस पर्टिकुलर dna का फाइबर बनाना पड़ता है और उस पर्टिकुलर फाइबर के ऊपर फिर हम एक्सरे बम्बार करते हैं और एक्सरे बम्बार करने के बाद वो डिफरेंट एंगल्स के ऊपर क्या करती हैं, हिट करती हैं, और हिट करने के बाद हमें एक डाइफ्रैक्शन, एक्सरे डाइफ्रैक्शन पैटर्न ऑब्टेन होता है और फिर उस पर्टिकुलर x ray, x ray diffraction pattern के ऊपर हम काफ़ी ज़्यादा मैथमेटिकल ऑपरेशंस करते हैं। रिमेंबर माय डियर स्टूडेंट्स कि ये जो मैथमेटिकल ऑपरेशंस हैं ये इंसान की अकल का एक खूबसूरत मजहर है। ऐसा नहीं है कि जब हमें dna की बनी हुई तस्वीर मिल गई थी, नहीं, जो तस्वीर हमें मिली डाइफ्रैक्शन के बाद उसके ऊपर इन पर्टिकुलर लोगों ने, फिजिसिस्ट लोगों ने बहुत ज़्यादा मैनिपुलेशन की और बहुत ज़्यादा मैनिपुलेशन के बाद जिस नतीजे पर पहुंचे वो ये था। क्या माय डियर स्टूडेंट्स कि जाहिर है DNA is a double helical structure that has got a uniform diameter, यानी कि नॉट ओनली यूनिफॉर्म डायमीटर का पता चला बल्कि ये वाली बात भी पता चली कि ये एक डबल हेलिकल स्ट्रक्चर है। It is a double helical structure. However इसके बारे में भी हमारी रिसर्च की फील्ड में काफ़ी ज़्यादा यू कैन से कि डिबेट पाई जाती है। सवाल यह हमारे डियर स्टूडेंट्स कि रोजालिंड फ्रैंकलिन ने जिस पर्टिकुलर मॉलिक्यूल के ऊपर काम किया that was basically DNA molecule. इस dna मॉलिक्यूल का हमें क्या बनाना पड़ता है, फाइबर। आए हम उस पर्टिकुलर साइंटिस्ट को भी ट्रिब्यूट देते हैं जिसने सबसे पहले dna के फाइबर को बनाया था। तो his name was Maurice Wilkins.
मॉरिस विल्किन, राइट। इस पर्टिकुलर साइंटिस्ट ने हमें dna के फाइबर को बना के दिया। तो जब dna का फाइबर इसको मिला तो उसने इस dna फाइबर के ऊपर फिर जाहिर है रिसर्च की, रिसर्च करने के बाद उसने ये बताया कि ये बेसिकली एक डबल मॉलिक्यूल स्ट्रक्चर है जिसका डायामीटर, जिसका डायामीटर यूनिफॉर्म है and it is equivalent to 2 N M. Whenever use a term 2 N M, इसका मतलब ये है कि 2 नैनोमीटर, और एक नैनोमीटर जो होता है it is equal to ten raise to the power minus nine metres. तो आप इमेजिन कर सकते हैं कि उसने कितने माइक्रो लेवल के ऊपर जाके सारा रिसर्च की, रिसर्च करने के बाद वो इस लेवल पे पहुंचा कि dna एक डबल हेलिकल स्ट्रक्चर है जिसका डायामीटर यूनिफॉर्म रहता है और उसकी लेंथ, उसके डायामीटर की जो चौड़ाई है इट इज़ 2 नैनोमीटर। फिर उसने ये बताया कि, कि ये डबल हेलिकल स्ट्रक्चर है तो उसके एक हेलिकल के अंदर कितना you can say, uh, distance cover होता है। तो उसने बताया कि ईच टर्न, जो भी हम टर्न की बात कर रहे हैं, that particular turn it consist of 3.4 nanometre. अब इन दो बातों को अंडरस्टैंड करने के लिए मुझे सहारा लेना पड़ेगा इस पर्टिकुलर इमेज का। तो आपको नज़र आ रहा है कि इस इमेज में ये हॉरिजॉन्टल लाइंस, ये लाइंस अलोंग एक्स एक्सिस ये बता रही हैं कि ये वाला dna का मॉलिक्यूल 2 नैनोमीटर क्या है, चौड़ा है या थिक है। लेकिन अगर मैं इसके अंदर पाए जाने वाले कॉइल्स की बात करूं तो हर दो कॉइल के दरमियान जो डिस्टेंस है, लुक एट दिस, अब आपने गौर करना है वर्टिकल लाइन को जो दो कॉइल के दरमियान में है, तो आंसर कितना आ रहा है, 3.4 नैनोमीटर। अगर मैं इस पर्टिकुलर चीज़ को अनवाइंड करूंगा तो मेरे पास एक लैडर लाइक स्ट्रक्चर बनेगा, इसे हम बोलते हैं प्राइमरी स्ट्रक्चर ऑफ dna. जब मैं इसमें से एक, अ, लैडर के एक बांस के अंदर फोकस करता नजर आता है, इसके अंदर ये एक न्यूक्लियोटाइड, और अब देखिए आपको नजर आ रहे हैं यहाँ पे वो फॉस्फो एस्टर बॉन्ड्स। तो इस तरीके से ये फॉस्फोडाइएस्टर लिंकेजेस क्या बना देती हैं, जाहिर है long chains of DNA molecules. फिर ये आपस में जुड़ते हैं तो क्या बन जाता है, double ladder like structure of DNA. फिर जब ये कॉइल होता है तो क्या बन जाता है, double helical structure of DNA. इन सारी बातों की इंफॉर्मेशन हमें कहाँ से मिली, इसके लिए कौन-कौन से साइंटिस्ट ने क्या-क्या कंट्रीब्यूट किया, कितने अरसे तक ये शमा बेनूरी में चलती रही, तो आखिरकार हमें dna के स्ट्रक्चर के बारे में पता चला। इन सारी बातों को हम स्टडी करेंगे लेक्चर नंबर 6 में आप लोगों के साथ। Till that time, take very good care of yourself and your great parents. I want to say you Allah Hafiz.